भजन सहिता अध्याय तीस हे यहोवा मैं तुझे सरा हूंगा क्योंकि तूने मुझे खीच कर निकाला है और मेरे शत्रों को मुझे पर आनंद करने नहीं दिया हे मेरे परमिश्वर यहोवा मैंने तेरी दोहाई दी और तूने मुझे चंगा किया है हे यहोवा, तुने मेरा प्रान अधोलोक में से निकाला है, तुने मुझको जीवित रखा और कवर में पढ़ने से बचाया है, हे यहोवा के भक्तो, उसका भजन गाओ, और जिस पवित्र नाम से उसका स्मरन होता है, उसका धन्यवात करो, क्योंकि उसका क्रोध तो क्षन भर का होता है, परंतु उसकी प्रसनता जीवन भर की होती है, कदाचेत रात को रोना पड़े, परंतु सबेरे आनंद पहुचेगा, मैंने तो अपने चैन के समय कहा था, कि मैं कभी नहीं टलने का, हे यहोवा, अपनी प्रसनता से तुने मेरे पहाड को दुरुढ और स्थिर कि किया था, जब तुने अपना मुख फेर लिया, तब मैं घबरा गया, हे यहोवा, मैंने तुझी को पुकारा, और यहोवा से गिड़गडा कर यह बिंती की, कि जब मैं कबर में चला जाओंगा, तब मेरे लोहु से क्या लाब होगा, क्या मिट्टी तेरा धन्यवाद कर सकत हे यहोवा, सुन, मुझ पर अनुग्रह कर, हे यहोवा, तु मेरा सहायक हो, तुने मेरे लिए विलाब को नुरुत्य में बदल डाला, तुने मेरा टाट उतरवा कर मेरी कमर में आनंद का पटुका बांधा है, ताकि मेरी आत्मा तेरा भजन गाती रहे, और कभी चुप नह हे मेरे परमिश्वरी होवा, मैं सरवदा तेरा धन्यवाद करता रहूंगा